तो दोस्तों welcome back my channel latest news. तो latest news में आप सभी का स्वागत है। तो फाइनली गाइस जितने भी छात्रों ने UP scholarship 2022-23 के लिए फॉर्म को अप्लाई कर लिया है तो सभी छात्र अपने पैसे का इंतजार कर रहे हैं। तो फाइनली गाइस उन सभी छात्रों के लिए आज डेट में बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है, क्योंकि गाइस आपका जो Status है वो दोबारा से अपडेट होने वाला है और कल की डेट में आपका छात्रवृत्ति वाला पैसा आने भी वाला है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ गाइस आप वीडियो को स्किप करके मत देखना। यहाँ पे गाइस आपके जो क्वेरीज हैं सारी क्वेरीज का सॉल्यूशन मिलने वाला है। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पे बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनके Status में below sixty percent mark where admission required and basic on inter in PVT institute for professional courses. अगर आपके Status में ऐसा शो कर रहा है तो गाइस यहाँ पे आपके पास बिगेस्ट अपॉर्चुनिटी है। गाइस आपका Status ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। एंड गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे इनका जो गाइस प्रॉब्लम यहाँ पे देखिए, वेट यहाँ पे गाइस इनका प्रॉब्लम है response pending by PFMS, account verification जो गाइस यहाँ पे होता है इनका इनका यहाँ पे पेंडिंग है। तो बहुत से बच्चे ऐसे बोल रहे हैं कि सर मैंने अपना वेरीफाई कर लिया है, अभी तक नहीं हुआ है मेरा। तो गाइस आप चिंता बिल्कुल भी मत करो, आपका ऑटोमेटिक जब Status अपडेट होगा तो आपका ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। ओके, तो आपको उतना चिंता लेने की आवश्यकता नहीं है। अब गाइस हम नेक्स्ट Status की ओर बढ़ते हैं। बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिनका suspect mark percentage below than thirty three percentage, result not declare at mark mismatch, attendance percentage less than 75 percentage enrolment roll number. तो गाइस यहाँ पे क्या है, इनका भी एक सेम इशू यहाँ पे आ रहा है। गाइस यहाँ पे अकाउंट वेरिफिकेशन जो यहाँ पे है रिस्पांस पेंडिंग बाय पीएफएमएस। लेकिन गाइस मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि यहाँ पे अगर आपका सस्पेक्ट हुआ है, रिजल्ट not a declare का इशू है, तो गाइस आप क्या करना, आपका सिक्स ऑफ जनवरी से मतलब गाइस कल की डेट से आपका करेक्शन का पोर्टल ओपन हो चुका है। तो आप सब करेक्शन के लिए ओपन कर कर वहां पे सब कुछ चेक कर लेना कि आपने जो भी फॉर्म अप्लाई किया है सब कुछ अपना जो आपका रोल नंबर होता है, आपका अटेंडेंस होता है, आपका जो रिजल्ट होता है, सब कुछ आपको चेक करके आपका अगर गलत होगा तो सही कर लेना है। अगर आपका सब कुछ सही है तो बस आपको गाइस जो आपका यहाँ पे रिस्पॉन्स पेंडिंग बाय पीएफएमएस तो कर रहा है आपको अपने बैंक में सही करा देना है और आपका ऑटोमेटिक जब रिजल्ट Status अपडेट होगा तो आपका ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। ओके, अब गाइस यहाँ पे क्या है, बहुत से बच्चे ऐसे हैं जिनका suspect due to non counselling data in PVT college where courses affiliated by AKTU and BTUP का इशू है। तो यहाँ पे गाइस मेन प्रॉब्लम्स क्या है, अकाउंट वेरिफिकेशन Status का। तो यहाँ पे गाइस मोस्टली मैं जितने भी गाइस मैं देख रहा हूँ ना, जितने भी क्वेरीज हमारे पास आ रही हैं सभी बच्चों के Status में अगर अदर शो कर रहा है तो उनका यहाँ पे रिस्पॉन्स पेंडिंग बाय पीएफएमएस तो बैंक का ही इशू आ रहा है। ऐसे में गाइस आपको मैंने बता ही दिया है कि आपका करेक्शन का पोर्टल ओपन होने वाला है, आपको सब कुछ मिलान कर लेना है। अगर आपका सब कुछ वेरीफाई मिलता है, सब कुछ सही मिलता है तो आपको डेफिनेटली क्या करना है, अपना Status सबमिट करके हार्ड कॉपी अपने कॉलेज में जमा कर देना है। ओके, अब गाइस यहाँ पे क्या है, pending at district scholarship committee. तो गाइस मैंने पेंडिंग वालों के लिए बहुत बार बता चुका हूँ, तो इस पर गाइस हम बात नहीं करने वाले। आप हमारे प्रीवियस वीडियो को चेक मार सकते हो, वहाँ पे आपको आइडिया मिल जाएगा। और गाइस जितने भी छात्रों को इनरोलमेंट का इशू है तो enrolment mark not match with university uploaded data, तो गाइस आप सब करेक्शन कर लेना, आपका सब कुछ वेरीफाई हो जाएगा।
अब गाइस यहाँ पे क्या है, यहाँ पे इनरोलमेंट का मैंने बता ही दिया है, फॉर्म पेंडिंग वालों को मैंने बता ही दिया है। तो यहाँ पे गाइस आईटीआई वाले हैं, अगर आपका अप्लीके applied for ITI courses more than six year from high school passing year enrolment roll का इशू है तो यहाँ पे गाइस आपको सब कुछ आपको भी करेक्शन का मिलान करना है। और गाइस मैं अभी आपको मिलान कैसे करना है मैं सब कुछ बताने भी वाला हूँ, तो प्लीज़ डोंट स्किप वीडियो. यहाँ पे गाइस आप आओगे ना, यहाँ पे गाइस आपको मिल जाएगा एप्लीकेशन रिजेक्टेड यहाँ पे हुआ है। तो बेसिकली गाइस यहाँ पे मैंने सबको बता दिए हैं। अब गाइस मेन क्वेश्चन यहाँ पे बच्चों का ये है कि आखिर में किस Status वालों का पैसा आएगा, चलिए एक बार उस पर हम नज़र डाल लेते हैं। तो गाइस अगर आपका गाइस यहाँ पे वेट, यहाँ पे वेट, यहाँ पे वेट, तो गाइस यहाँ पे है verified recommended by district scholarship committee. अगर आपका भी ऐसा रिकमेंडेड वेरीफाई शो कर रहा है तो डेफिनेटली गाइस आपका पैसा आपके खाते में कल की डेट में आ सकता है। तो गाइस आप सबको चलिए बात करते ही आपको ना Status कहाँ से चेक करना है, अपना scholarship वाला पैसा कहाँ से चेक करना है, ताकि आप सबको सब कुछ बेसिकली पता चल सके। तो गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे वेट, यहाँ पे वेट। तो गाइस इसके लिए गूगल पे आपको सर्च करना होगा बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम। जैसे ही आप बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम सर्च करते हैं आपके सामने बोर्ड्स एग्जाम डॉट कॉम की ऑफिशियल साइट आएगी, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार से इंटर पेजेस आएंगे, आपको नीचे आना होगा। नीचे आते ही गाइस यहाँ पे आप देख पाएंगे UP scholarship status 2022-23, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो आपके सामने इस प्रकार से इंटर पेजेस आएगा। गाइस आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे जो भी चीज़ें बताई जा रही है इसको आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट ही होता है। तो डेफिनेटली गाइस आप इसको रीड कर लेना। और नीचे आप आओगे तो यहाँ पे बहुत सारे लिंक्स अवेलेबल हैं, जैसे कि आप देख पाएंगे pre matric status available, fresh वाले फ्रेश पे, रिन्यूअल वाले रिन्यूअल पे। और गाइस अगर आप नीचे यहाँ पे आते हो तो पोस्ट मैट्रिक इंटरमीडिएट के स्टूडेंट अगर आप हो तो फ्रेश वाले फ्रेश पे, रिन्यूअल वाले रिन्यूअल पे अपने Status को चेक कर लेना। और गाइस यहाँ पे आप सब अपने करेक्शन को भी लॉगिन कर कर अपना करेक्शन भी चेक कर सकते हो कि क्या आपके कोई मिस्टेक्स हैं या फिर नहीं मिस्टेक्स हैं। ओके, अब गाइस यहाँ पे आप नीचे आओगे तो यहाँ पे आप सब चेक Status ऑन उमंग या पीएफएमएस, यहाँ से अपने पैसे को चेक कर सकते हैं। और गाइस यहाँ से भी आप सब अपने पैसे को चेक कर सकते हैं। तो फटाफट से आप यहाँ पर आकर अपने पैसे को चेक कर लेना। और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में। कोई क्वेश्चन होगा कमेंट कर देना। चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye, take care.